बिस्मिल्लारहमानुराहिम असलाम लाइकूम आप देख रहे हैं मेरा यूट्वीब चैनल एलेक्ट्र हब डियर वियर्स आज की वीडियो दुबारा हाइर के एसी पे बना रहा हूं ट्रिपल इन्वर्टर के नाम से एच एफ सी ये मॉडल है सबसे पहले आपसे रिक्वेस् हैं तो चैनल को सबस्क्राइब कर लें ताकि एलेक्ट्रोनिस की तमाम पॉड़क्ट्स की जो अपडेटिड प्राइसिज हैं और अपडेटिड फीचर्स हैं न्यू लांचिंग है वो तमाम तरह की अपडेट्स आपको मिलती रहें बेल एक्रम जरूर प्रेश कर लेना ता की वरेंटी है 10 साल कंप्रेसर की वरेंटी है 1.2 अमपेर तक ड्रॉप डाउन करता है फुल एनरजी सेमिंग जबरदस किसम का और कोई ब्रैंड नहीं यह डावा कर पाया कि वह 1.2 अमपेर तक आए इसके लावा इसमें सेल्फ क्लिनिंग की ऑप्शन है एनरजी सेमिंग है तो यह यूपीएस पे बहासानी चलता है जैसे इसने अपना रूम टंपरेचर अचीव करना है तो यह 1.2 अमपेर तक आ जाता है स्टार्टिंग तकरीबन सबी 6-7 अमपेर लेते हैं डेटन वाले और वापस को 3 पे आता है को 4 पे आता है लेकिन यह 1.2 अमपेर तक आता है हीट अन कूल इनवर्टर है फुल डीसी इनवर्टर है और HFC के नाम से पूरे पाकसान में अवेलेबल है हाईर आफ्टर सेल सर्विस के हवाले से और अपनी प्रोड़क्ट के हवाले से शानदार माना जाता है नमबर वन इस टाइम ब्रैंड चल रहा हाईर पिछले महीने म हाई ने एक लाख एसी अपना सेल किया है जो कि इस बात का सबूत है कि हाईर पे लोग बहुत ज्यादा रिलाई कर रहे है और हाईर भी अपनी परोड़क्ट में मजजीद चान डाल रहा है तो इसलिए आपने बेफिक्र हो कि हाईर की परोड़क्ट लेनी है परिशान नही बहुत अच्छी शानदार और सस्ती परड़क्ट है इसकी जो प्राइस है 18 एच एफसी की जो डे टन का आपका एच एफसी मॉडल होगा वो आपको एक लाख 53 जार उसकी MRP है लेकिन एक लाख 46 47 जार का आपको मार्केट में मिल जाता है जो अगर एक टन की बात की जाए तो एक लाख 23 जार प्राइस है और एक लाख 19-20 जार तक का शॉर्ट स्टॉक होने के वज़ा से ये प्राइस काफी आप हो गई हुए हैं मजीद प्राइस हाई होने के भी चांसिस हैं तो जिन्होंने अगर पर्चेजिंग करनी है तब लेट ना करें पर्चेजिंग जल्दी स स्टैबलेजर बगएरा नहीं लगाएंगे इजी आपका वाइड इसकी वोल्टिज स्टार्ट अप है और गोल्ड फिन कंडेंसर गोल्ड फिन वैपोरेटर के साथ नमबर वन हाईर एसी आपके घर में लगा होगा तो कोई ऐसा भी नहीं कहेगा कि जी नॉन ब्रैंड या क सबसे सस्ता भी है लोगों की बातों में नहीं आना कि इसमें कंप्लेन है इसमें वो है जाहरी बात है जो भी शाइन कर रही होती है कंपनी तो इसके जो कंपिटीटर्स होते हैं वो जाहरी बात है इस चीज़ का फाइदा उठाते हैं कि उसमें ऐसे ही खामिया निकालना लेकिन इसकी जो प्राब्लम की रेशो है वो बहुत काम में अमीद करता हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी कानली हमारे चैनल के सबस्क्राइब कर लें बेल आकेम जरूर प्रेस्ट कर लें ताके नए इंफर्मेटिव वीडियो भी आप तक वासा नहीं पहुंच शुक्रिया